Hello everyone, very good morning to all of you. आप सभी का EXAM HUNT में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं फ्रेंड्स आप सभी और कैसी चल रही है आप सभी की तैयारी? और आज भी हम आप सबके साथ जुड़े हैं नए क्वेश्चंस के साथ। जैसा कि हम daily current affairs की सीरीज़ में नए नए क्वेश्चंस आपके लिए लाते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आज भी हम लाए हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हेल्पफुल है। तो चलिए हम आज की सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं।
साथ कल का प्रश्न जो आपसे पूछा गया था जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में करना था, ठीक है। तो देखते हैं कल के प्रश्न को। तो कल का प्रश्न है कि कजाकिस्तान गणराज्य के रक्षा मंत्री का नाम बताइए जो भारत के तीन दिवसीय यात्रा पर हैं। A Gulzhan Karagussova, B Nurlan Yermekbayev, C Rashid Aliyev, D Elzham Vadanov. इन चारों ऑप्शंस में आपको बताना था कि कौन सा इसका राइट आंसर था। जी हाँ, इसका राइट आंसर है option number B Nurlan Yermekbayev. तो ये कौन थे? तो कजाकिस्तान गणराज्य के रक्षा मंत्री लेफ्टिनेंट जनरल नुरलान एरमेकबायेव भारत की सरकारी यात्रा पर आए हुए थे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट और आज की सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने पाम तेल के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? A Brazil, B Sri Lanka, C China, D Singapore. तो इन चारों ऑप्शंस में आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर होगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका। आइए अब इसके बारे में जानते हैं। तो श्रीलंका में पर्यावरण की दृष्टि से हानिकारक खेती को खत्म करने के लिए राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने पाम तेल के आयात पर तत्काल प्रतिबंध लगा दिया था और फसलों को धीरे से हटाने का आदेश दिया। पाम तेल के आयात पर प्रतिबंध लगाने के लिए सरकार इस कदम से उद्योग के एक वर्ग से तत्काल प्रतिरोध मिला जो बेकारी उत्पादों, पशु चारे और साबुन के निर्माण के लिए पाम तेल का उपयोग करता है। व्यापार सूत्रों के अनुसार श्रीलंका सालाना लगभग दो लाख टन पाम तेल का आयात करता है और मुख्य रूप से इसका इंडोनेशिया और मलेशिया से। कहाँ से करता है? तो इंडोनेशिया और मलेशिया से। देश में इस समय करीब ग्यारह हजार हेक्टेयर खजूर के बागान हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं आ, इसके आगे देखते हैं। तो ये आपको पता है फ्रेंड्स, ये पाम है, इसी से तेल निकाला जाता है और इसी को कहता है पाम ऑयल, ठीक है। अब बढ़ते हैं आज के दूसरे प्रश्न की ओर। तो हमारा दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक्स आउटलुक रिपोर्ट किसने जारी किया है? ए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने, बी विश्व बैंक ने, सी एशियाई विकास बैंक ने या फिर डी स्विस बैंक ने। तीन चार ऑप्शंस में आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर होगा।
जी हाँ, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने। अब इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक यह आईएमएफ का एक सर्वेक्षण है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने हाल ही में विश्व आर्थिक आउटलुक जारी किया है। इसका शीर्षक मैनेजिंग डाइवर्जेंट रिकवरीज जारी किया है, जिसे आमतौर पर अप्रैल और अक्टूबर के महीनों में साल में दो बार प्रकाशित किया जाता है। यह भविष्य में चार वर्षों तक अनुमानों के साथ निकट और मध्यम अवधि के दौरान वैश्विक आर्थिक विकास का विश्लेषण तथा भविष्यवाणी करता है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं इसके आगे के पिक्चर्स को देखते हैं। तो यही है ग्रोथ प्रोजेक्शन के बारे में वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक अपडेट जनवरी 2021, इसी से इस साल का जो अपडेट है इसी से अपडेट किया गया है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 की पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का आयोजन करेगा। A Pune, B Lucknow, C Bengaluru, D Gangtok. तीन चार ऑप्शंस में आपको बताना है कि कौन सा इसका राइट आंसर है। जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गंगटोक। ठीक है, तो अब इसके बारे में जानते हैं। तो उद्यमशीलता मंत्रालय एम एस डी ई ने सिक्किम के गंगटोक में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना यानी P A K V Y 3.0 के लिए अपनी तरह से पहली क्षेत्रीय कार्यशाला का आयोजन किया और इस कार्यशाला में केंद्रीय राज्य अधिकारियों ने भी अपनी भागीदारी दर्ज करवाई है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले हम देख सकते हैं यहाँ पे P M K V Y जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, उसका ये लोगो है फ्रेंड्स, और ये हमारे प्राइम मिनिस्टर जी हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लघु उद्योग और विकास बैंक ऑफ इंडिया ये सिडबी के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में किसे नियुक्ति किया गया है? एक मनोज जैन, बी राजीव बंसल, सी विजय शेखर शर्मा या फिर option number D S Raman को। तो इसमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो भारत सरकार ने एस रमन को लघु उद्योग और विकास बैंक के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। उनके नाम की सिफारिश बैंक बोर्ड ब्यूरो ने भी की थी और नियुक्ति के वक्त उनके पदभार ग्रहण करने की तारीख से तीन वर्ष की अवधि के लिए किया गया है। वह उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा अधिकारी हैं। यह वर्तमान समय में भारत की पहली सूचना उपयोगिता national e governance services limited के सीईओ हैं और सिडबी के बारे में आप थोड़ी बहुत जानते हैं। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2 अप्रैल 1990 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो लखनऊ है। और इसके अध्यक्ष कौन है? तो मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले हम इसके बारे में जानेंगे फ्रेंड्स। तो इसके जो अध्यक्ष थे एस रमन, उनका यहाँ पे पिक लगा हुआ है। और ये जो यहाँ पे लोगो लगी हुई है वो भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की है, जिसे शॉर्ट फॉर्म में सिडबी कहते हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसदीय कार्य मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? A Gyanesh Kumar, B Amitabh Kant, C Rakesh Goyal, D Ramesh Sharma. तो इन चारों ऑप्शंस में आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है option number A Gyanesh Kumar. ठीक है, अब इसके बारे में भी हम थोड़ी जानकारी लेते हैं। तो ज्ञानेश कुमार को संसदीय मामलों के मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया और वे केरला कैडर के 1988 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। फ्रेंड्स, ये करेला नहीं है, केरला है। ठीक है, इट्स केरला। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने भुगतान बैंकों के लिए अधिकतम जमा राशि एक लाख से कितने तक बढ़ा दिया? ए छः लाख रुपए, पाँच लाख रुपए, चार लाख रुपए, दो लाख रुपए। तो इसमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर होगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी दो लाख रुपए। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस बैंक ने एक प्लेटिनम फैमिली बैंकिंग कार्यक्रम शुरू किया है? A State Bank of India, ICICI Bank, MU Small Finance Bank या फिर डी एचडीएफसी बैंक। तो इन चार ऑप्शंस में बताना है आपको किसका कौन सा राइट आंसर होगा। ठीक है, जी हाँ, इसका राइट आंसर है option number C M U Small Finance Bank. ठीक है, ये जो M U Small Finance Bank है इसी ने क्या किया था? तो प्लेटिनम फैमिली बैंकिंग कार्यक्रम को शुरू किया गया था। और ये क्या है फ्रेंड? तो ये एम यू का तो ये लोगो है। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मधुक्रांति पोर्टल का शुभारंभ किसने किया? ए नरेंद्र सिंह तोमर ने, बी नवीन पटनायक ने, सी नरेंद्र मोदी ने, डी ज्ञानेश कुमार ने। तीन चारों ऑप्शंस में आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर है। जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है option number A Narendra Singh Tomar ने। ठीक है, तो केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने 7 अप्रैल 2021 को एक पोर्टल मधुक्रांति और हनी कॉर्नर लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि, रोजगार सृजन, निर्यात में वृद्धि करना है। मधुक्रांति पोर्टल राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड की एक पहल है और ये क्या है? तो ये डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हनी और अन्य मधुमक्खी उत्पादों की ट्रेसेबिलिटी स्रोत को प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण के लिए पोर्टल विकसित किया जा रहा है। ठीक है, तो यही है इसका मेन है। और ये है कौन है फ्रेंड? तो यही है नरेंद्र सिंह तोमर। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक के नवीनतम संस्करण का विमोचन किसने किया? ए नरेंद्र मोदी ने, बी अमित शाह ने, सी अमिताभ बच्चन ने, डी नीतीश कुमार ने। तीन चार ऑप्शंस में आपको बताना है कि इसका कौन सा राइट आंसर होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है option number A Narendra Modi ji ने। ठीक है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक का नवीनतम संस्करण लॉन्च किया है और पुस्तक छात्रों और अभिभावकों अभिभावकों दोनों के परीक्षा के दबाव और तनाव से निपटने के लिए विभिन्न सुझाव देती है। एग्जाम वॉरियर्स पहली बार 2018 में प्रकाशित हुई थी। यह पीएम मोदी द्वारा युवा छात्रों को परीक्षा के तनाव से निपटने में मदद करने के लिए लिखा गया था और इस पुस्तक का प्रकाशन 15 भाषाओं में किया गया था। इसके ब्रेल संस्करण को 2020 में विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी पर लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो अब देखते हैं इस पुस्तक के बारे में। तो ये रहा फ्रेंड्स, ये पुस्तक का लोगो है, ये जो एग्जाम वॉरियर पुस्तकों का लोगो है और ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीआरपीएफ का शौर्य दिवस कब मनाया गया? ए 8 अप्रैल, बी 2 अप्रैल, सी 5 अप्रैल, डी 9 अप्रैल। तीन चार ऑप्शंस में आपको बताना है कि सीआरपीएफ का शौर्य दिवस कब मनाया गया था। जी हाँ फ्रेंड्स, का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 9 अप्रैल। अब इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ का शौर्य दिवस पुलिस बल के बहादुर पुरुषों को श्रद्धांजलि के रूप में प्रतिवर्ष 9 अप्रैल को मनाया जाता है और 2021 में छप्पनवां सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया जा रहा है। इस दिवस में 1965 में सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी गुजरात के कच्छ में रन में स्थित सरदार पोस्ट में बड़े पैमाने पर आक्रमणकारी पाकिस्तानी सेना को हस्ताक्षर इतिहास रचा था। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली है। और भारतीय केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का गठन कब हुआ था? तो 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था। और इसका आदर्श वाक्य क्या है? तो सेवा और वफादारी। और सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो कुलदीप सिंह है। अब हम देखते हैं कुलदीप सिंह को। तो ये जो पिक लगी हुई है यही सीआरपीएफ के महानिदेशक कुलदीप सिंह हैं और ये सीआरपीएफ का लोगो। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आज के प्रश्न की ओर। तो आज का प्रश्न जो है इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्कल केसरी डॉक्टर हरे कृष्णा महताब द्वारा लिखित पुस्तक ओडिशा इतिहास का हिंदी अनुवाद का लोकार्पण करेंगे। इसका हिंदी अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? Option number A Shobha Tharoor Srinivas, option number B M Ramachandran, option number C Amitabh Kant या option number D Shankarlal Purohit. तो इन चारों ऑप्शंस में आपको बताना है इसका कौन सा राइट आंसर है और राइट आंसर को आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की सीरीज़ आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपना फीडबैक ज़रूर दें। और अगर आप नए लर्नर्स हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आपको आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगी। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो इससे जुड़ने के लिए आप हमारे टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए और फेसबुक, इंस्टाग्राम से जुड़ने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कराया दी जाएगी फ्रेंड्स, ये करा दी गई है और वहाँ से आप डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। यहाँ से आपको क्लास की पीडीएफ टाइम पर मिल जाएगी, आपको हैंड रिटन नोट्स भी इंस्टाग्राम, फेसबुक से मिल जाएंगे, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन और अच्छे से कर सकते हैं। तो thank you friend, thank you for watching, thank you for your support.